दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे TGT PGT 2022 के एग्जाम को लेकर, साथ ही TGT PGT 2022 की परीक्षा के बारे में। इसके साथ ही हम बात करने वाले हैं 10,000 पदों पर LT GRADE शिक्षक भर्ती विज्ञापन के लेकर, इसके साथ ही 8,000 पदों पर नई भर्ती को लेकर, इसके साथ कुछ और जानकारियों के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि जानकारी आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से रियल ऑथेंटिक सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हम बात करेंगे KVS PRT की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। अगर आप KVS PRT में एक सीट लेना चाहते हैं तो आप सभी को बेस्ट बुक ही परचेज करनी चाहिए, जो कि चक्षु प्रकाशन के माध्यम से तैयार की गई है। इसमें 2000 से ज़्यादा क्वेश्चन, साथ ही नए पाठ्यक्रम को ध्यान में रखकर ही तैयार किया गया है, क्योंकि KVS PRT का सिलेबस बिल्कुल नया है और आप सभी को वही पढ़ना चाहिए जो कि नए सिलेबस पर आधारित आपको पढ़ाया जाए। और चक्षु प्रकाशन की ये बुक बिल्कुल नए सिलेबस पर ही आधारित है, जिसमें आपको करंट अफेयर, इसके अलावा जनरल English, सामान्य, इसके अलावा अगर बात की जाए शिक्षा शास्त्र, पर्यावरण विज्ञान, कंप्यूटर ज्ञान और भी तमाम जो सब्जेक्ट आप सभी के पूछे जाने हैं उन सभी को यहाँ पे रखा गया है और कंप्लीट आपको स्टडी गाइड देखने के लिए मिलती है। जैसा कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख पाए, सभी महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी को इस बुक के अंदर देखने के लिए मिलती हैं। इतना ही नहीं, एग्जाम में आने वाले मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी आपको देखने के लिए मिलते हैं। साथ ही सभी क्वेश्चन की सटीक उत्तरमाला, साथ ही आप सभी को व्याख्यात्मक हल भी मिलते हैं। इस बुक को आप AMAZON या FLIPKART या फिर अपने नज़दीकी स्टोर से परचेस कर सकते हैं। AMAZON और FLIPKART के लिंक आपको वीडियो की DESCRIPTION में दिए हैं, अभी जाएं और परचेस करें। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है कल की तारीख में एक बड़े फैसले को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि कल की तारीख में इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ के माध्यम से एक बड़ा फैसला सुनाया गया और ये फैसला संबंधित था OBC के आरक्षण को लेकर। यहाँ पे भी आप सभी के जानकारी देखने के लिए मिल जाएगी इसको लेकर कि कोर्ट के माध्यम से कहा गया कि बिना आरक्षण के तत्काल कराया जाए चुनाव, सरकार पहले कोटा फिर चुनाव, और भी तमाम चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं। लेकिन मामला क्या है वो मैंने आप सभी को समझा दिया है। ट्रिपल सी फॉर्मूले के बिना यहाँ से कहीं ना कहीं OBC का जो आरक्षण है वो तय नहीं हो सकता है और इसी को यहाँ पे लखनऊ खंडपीठ के माध्यम से रद्द कर दिया गया। अब रद्द करते हुए उन्होंने कहा कि जो भी आरक्षित सीटें होंगी उनको यहाँ पे हम सामान्य की मानेंगे, कोर्ट ने कहा। लेकिन सरकार ने क्या कहा वो यहाँ पे लिखा हुआ है कि अनारक्षित सीटों को सामान्य नहीं मान सकते, सरकार के माध्यम से कहा गया। राज्य सरकार ने कोर्ट में इसको लेकर तर्क भी दिया, लेकिन फिलहाल जो फैसला आया वो आप सभी जानते हैं कि OBC आरक्षण को रद्द करते हुए चुनाव कराए जाने को लेकर निर्देश दिए गए हैं। अब सरकार इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट जाएगी, जैसा कि लिखा हुआ है कि जरूरत पड़ी तो सुप्रीम कोर्ट में अपील करेंगे और फिर उस मुद्दे को लेकर यहाँ से स्पष्टीकरण लिया जाएगा। तो OBC आरक्षण को लेकर कल की तारीख में हाईकोर्ट के माध्यम से दिए गए फैसले को लेकर सरकार संतुष्ट होती है या फिर सुप्रीम कोर्ट जाती है। जैसा कि लिखा हुआ है कि सरकार इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट भी जा सकती है और फिर से कहीं ना कहीं इस मामले में सुनवाई देखने के लिए मिल सकती है और फिर निकाय चुनाव के अंदर और भी देरी होगी अगर मामला सुप्रीम कोर्ट जाता है तो।
लेकिन वर्तमान में मामला यही है कि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट से पहले हाई कोर्ट ने तो OBC आरक्षण को रद्द कर दिया है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है टीजीटी और पीजीटी भर्ती को लेकर। TGT PGT भर्ती के बारे में जैसा कि आप जानते हैं कि काफ़ी लंबे समय से अभ्यर्थी EXAM DATE का इंतजार कर रहे हैं। TGT PGT exam date को लेकर अभ्यर्थियों के माध्यम से कई बार उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड को ज्ञापन सौंपे गए। अलग अलग छात्र संगठनों के माध्यम से जाकर TGT PGT परीक्षा की तारीखें घोषित कराने के प्रयास किए जाते हैं। उसी के संबंध में यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगी TGT PGT 2022 की भर्ती के बारे में। अगर बात की जाए TGT PGT 2022 के एग्जाम को लेकर तो 8 अप्रैल को माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड यहाँ से सदस्य विहीन है, जैसा कि आप जानते हैं। पिछले 8 अप्रैल की बात की जा रही है, लेकिन आने वाले 8 अप्रैल की बात की जाए तो इसमें चेयरमैन भी यहाँ से चले जाएंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे कौन बचेगा, सिर्फ सचिव बचेंगे। लेकिन सवाल यह है कि जब बिना सदस्यों के TGT PGT विज्ञापन जारी हो सकता है तो बिना सदस्यों की परीक्षा क्यों नहीं? इसमें लिखा हुआ मैं आप सभी को बताता हूँ। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड वर्तमान में सदस्य विहीन है। 8 अप्रैल 2022 को सभी 5 सदस्यों का कार्यकाल पूरा हुआ। नए सदस्यों के इंतजार में 8 महीने से अधिक का समय बीत गया, लेकिन अभी तक नियुक्ति नहीं हुई। इसके चलते टीजीटी और पीजीटी भर्ती 2022 अटकी हुई है। आवेदन लेने के 6 माह बाद भी चयन बोर्ड परीक्षा की तारीखें घोषित नहीं कर सका। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के सभी 5 सदस्यों का कार्यकाल 8 अप्रैल 2022 को पूरा हो गया है। इसके बाद सदस्यों के लिए आवेदन लिए गए, लेकिन अभी तक सदस्यों की नियुक्ति न होने से इस बीच चयन बोर्ड में जून में TGT PGT 2022 का विज्ञापन जारी कर दिया गया। पदों की संख्या आप जानते हैं चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर TGT PGT भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ, जिसके लिए 13 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। आवेदन प्रक्रिया पूरी हो जाने के बाद से अगर बात की जाए प्रतियोगी छात्र परीक्षा तारीखें घोषित करने को लेकर आस लगाए बैठे हैं, लेकिन चयन बोर्ड की ओर से अभी तक परीक्षा की तारीखों को लेकर ऐलान नहीं किया गया है। तो वहीं अगर बात की जाए प्रतियोगी छात्र मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान का कहना है कि चयन बोर्ड ने रिक्त पदों के सापेक्ष बहुत कम पदों में विज्ञापन निकाला है। बोर्ड ने विज्ञापन निकालने में तेजी तो दिखाई, लेकिन परीक्षा की तारीखें घोषित नहीं कर रहा है। कई बार प्रतियोगी छात्र पदों की संख्या बढ़ाने के लिए साथ ही परीक्षा की तिथि घोषित करने को लेकर चयन बोर्ड प्रदर्शन कर चुके हैं। इसके बाद भी चयन बोर्ड ने अभी तक परीक्षा की तारीखें घोषित नहीं की हैं। प्रतियोगी छात्रों के माध्यम से कहना है कि बिना सदस्यों के अगर विज्ञापन जारी हो सकता है तो परीक्षा क्यों नहीं करवाई जा सकती। टीजीटी में तो केवल लिखित परीक्षा ही होनी है। तो इसी को लेकर नीचे लिखा हुआ है कि जब बिना सदस्यों के टीजीटी का विज्ञापन जारी कर दिया गया तो परीक्षा क्यों नहीं कर सकते हैं, और अगर परीक्षा नहीं कर सकते हैं तो इसको लेकर सरकार स्पष्टीकरण करे, क्योंकि अभ्यर्थी अब कंफ्यूज हो चुके हैं कि TGT PGT की प्रिपरेशन करें या फिर किसी और भर्ती की, क्योंकि इसके चक्कर में वो दूसरी भर्ती की प्रिपरेशन नहीं कर पा रहे हैं। पिछले 8 महीने से कहीं ना कहीं इस भर्ती को लेकर अभ्यर्थी संशय में बैठे हुए हैं कि TGT PGT का एग्जाम देखने के लिए मिलेगा।
उम्मीदें थी ये भर, ये भर्ती का एग्ज़ाम अक्टूबर नवंबर में करवा लिया जाएगा, लेकिन करते करते दिसंबर भी निकल गया, जनवरी आ चुका है और अभी तक परीक्षा की तारीखों का ऐलान नहीं हुआ है, ना सदस्य आया ना परीक्षा हो रही है। तो कहीं ना कहीं चयन बोर्ड को अब यहाँ से अपना स्टैंड क्लियर करना चाहिए कि TGT PGT 2022 की परीक्षा में कितना समय लगेगा और परीक्षा कब तक करवाई जाएगी, जिससे कि अभ्यर्थी एक टारगेट बनाकर अपनी प्रिपरेशन कर सकें। इसीलिए अभ्यर्थियों के माध्यम से कहा जा रहा है कि अगर बिना सदस्यों के विज्ञापन जारी हो सकता है तो परीक्षा क्यों नहीं करवाई जा सकती। हालांकि थोड़ा समय लगेगा, लेकिन चयन बोर्ड इसको लेकर अगर काम करे तो परीक्षा हो भी सकती है। बाकी आपकी राय क्या है कमेंट करके अवश्य बताएं। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है दस हज़ार पदों पर नई LT GRADE शिक्षक भर्ती के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर भी पदों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। इन पदों की संख्या धीरे धीरे बढ़कर अब दस हज़ार के आसपास जा चुकी है। इससे कहीं ना कहीं नुकसान उन छात्रों को हो रहा है जो यहाँ पर दस हज़ार शिक्षकों के बिना पढ़ रहे हैं, क्योंकि शिक्षक भर्ती तो पता है आप सभी को पिछले दो सालों से आ रही है, लेकिन पिछले दो सालों से अगर कुछ नहीं हुआ है तो उनकी पढ़ाई, क्योंकि इतनी बड़ी संख्या में अगर शिक्षक नहीं होंगे तो पढ़ाई क्या देखने के लिए मिलेगी, उसी को लेकर यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। अगर बात की जाए शिक्षकों की कमी के बारे में तो जुगाड़ से चल रही है पढ़ाई, और मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया जब शिक्षक ही नहीं होंगे तो पढ़ाई क्या ही होगी। राजकीय माध्यमिक विद्यालय जिनको LT GRADE के नाम से हम जानते हैं, तो शिक्षकों की अगर बात की जाए दस हज़ार से ज़्यादा जो पद हैं वो खाली पड़े हुए हैं। प्रदेश के राजकीय माध्यमिक विद्यालय में दस हज़ार से अधिक जो पद हैं वो खाली हैं। शिक्षकों की मामूली तैनाती शिक्षण व्यवस्था की पोल खोल रही है। सिराथू, महोबा, बांदा, इसके अलावा और भी तमाम ऐसी जगह पूरे प्रदेश के अंदर लगभग यही हालात हैं। नए विद्यालय इसलिए इस महीने में नियुक्ति हुई है, पर पुराने विद्यालयों की स्थिति इससे भी ज़्यादा ख़राब है। ऐसे में यहाँ पढ़ाई की अगर बात की जाए ठीक ठाक नहीं जो देखने के लिए नहीं मिल पा रही है। साथ ही सभी छात्र की जो संख्या है वो उसमें निरंतर गिरावट देखने के लिए मिल रही है। इसको लेकर हाल ही में हाईकोर्ट में आपत्ति भी जताई गई थी। जैसा कि लिखा हुआ है विभागीय अधिकारियों की माने तो पुरुष और महिला विद्यालय प्रवक्ता के पाँच हज़ार से ज़्यादा पद खाली हैं। इनमें से करीब तेरह सौ की तैनाती के लिए मुख्यमंत्री ने नियुक्ति पत्र तो दे दिए, लेकिन इसी तरह अगर बात की जाए राजकीय हाई स्कूल विद्यालय में पाँच हज़ार से अधिक राजकीय संघ के महामंत्री रामेश्वर पांडे के अनुसार शिक्षकों के पद भी खाली हैं। कुल मिलाकर दस हज़ार से अधिक जो शिक्षकों के पद हैं वो खाली पड़े हुए हैं, लेकिन सरकार ना तो भर्ती कर रही है और ना ही इनके विज्ञापन जारी कर रही है। लिखा हुआ है कि सीधी भर्ती के लिए पाँच हज़ार से अधिक पदों का अधियाचन आयोग को भेजा गया है। बाकी पदोन्नति से भरे जाने को लेकर मामला कहीं ना कहीं उच्च न्यायालय में है। कुछ लोगों के माध्यम से इस प्रक्रिया को जल्द कराने की जो कोशिश है वो की जा रही है। अपर शिक्षा निदेशक आप सभी के सामने लिखे हुए हैं, इनके माध्यम से कहना है कि हमने रिक्त पदों का डाटा भेजा है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को, लेकिन क्या डाटा भेजने से भर्ती होती है? क्योंकि आप जानते हैं कि जब तक वहाँ डाटा पहुँचेगा भर्ती की आस्था स्पष्ट नहीं होगी, योग्यता स्पष्ट नहीं होगी, तो विज्ञापन कैसे जारी होगा। इसी को लेकर यहाँ पे केस टू केस जानकारी लिखी हुई है कि कहाँ पे कितने कितने पद खाली हैं, कौन कौन से जिले के अंदर, और शिक्षा के क्या हालात हैं वो आपके सामने हैं। और अगर दस हज़ार पदों पर शिक्षकों की भर्ती हो जाए तो बेनिफिट दोनों को मिलेगा, बीएड वाले अभ्यर्थियों के साथ साथ वहाँ पे पढ़ने वाले छात्रों को भी। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है आठ हज़ार पदों पर एक और नई भर्ती के बारे में।
डिप्टी सीएम के माध्यम से जानकारी दी गई कि 8000 स्टाफ नर्स की जो भर्ती है वो देखने के लिए मिलेगी। पहले चरण में 1750 पद भरे जाएंगे। प्रदेश के राज्य चिकित्सा महाविद्यालय स्टाफ नर्स की 8000 पदों पर भर्ती की जाएगी। चार वर्षों तक हर साल कहीं ना कहीं जो भर्ती दो दो हज़ार पदों पर निकाली जाएगी। नर्सों के पदों पर भर्ती की हरी झंडी दे दी गई, जिसको लेकर अगले तीन महीने के अंदर यह भर्ती देखने के लिए मिलेगी। इसके लिए लिखित परीक्षा कराने का जिम्मा संजय गांधी पीजीआई को दिया गया है। मंगलवार को उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक की अध्यक्षता में राज्य चिकित्सा महाविद्यालय सोसाइटी शशि निकाय बैठक में यह निर्णय दिया गया है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है। तो आप में से बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे होंगे जो किसान पुत्र होंगे। आप जानते हैं जब किसान की फसल के लिए थोड़ा सा लोन लिया जाता है, फसल खराब हो जाती है, वो लोन नहीं चुका पाते, तो उनके घर या फिर उनके खेत या फिर इसके अलावा उनके ट्रांसफार्मर या जो भी चीज़ उनके पास होती है उनकी नीलामी करवा दी जाती है छोटी छोटी एक छोटी छोटी अमाउंट के लिए। लेकिन यहाँ पर एक दावा देखने के लिए मिला है कि एक साल के अंदर साठ हज़ार करोड़ से ज़्यादा का जो बैंक फ्रॉड है वो देखने के लिए मिला है। साठ हज़ार करोड़, अगर इसको एक नॉर्मल बंदे को बता दिया जाए, इतनी अमाउंट रख करके दे दी जाए तो उनका जीवन निकल जाएगा इसको काउंट करने में कि वो एक एक नोट को कैसे काउंट करें। हो सकता है कि उनका यहाँ पे कहीं ना कहीं जो चार पांच बार तो गलती में बड़ी मुश्किलों से दो चार करोड़ तक पहुँच भी जाएँ। तो दिक्कत ये नहीं है कि यहाँ पे इतना बड़ा घोटाला हुआ, दिक्कत ये है कि इतने बड़े बड़े जब घोटाले होते हैं ना तो ना तो कोई पकड़ा जाता है, ना कोई पकड़ में आता है और ना ये कुछ बिगाड़ पाते हैं। लेकिन जहाँ छोटी छोटी अमाउंट होती है वहाँ पे उनके ट्रैक्टर उठा लाते हैं, सामान उठा लाते हैं, नीलामी करवा देते हैं। कुछ इस प्रकार की चीज़ें देखने के लिए मिलती रहती हैं। फिलहाल तो इसके बारे में कहीं कह सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.